हेलो विद्यार्थियों, नमस्कार। PRAKASH SIR HINDI पर आप सभी का स्वागत है। कक्षा बारह में आरोह भाग टू पुस्तक का आठवां चैप्टर है firakgorakhpuri। सात चैप्टर का हमने अध्ययन कर लिया था। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर ऑल पर क्लिक कर लें। वीडियो को टेलीग्राम, व्हाट्सएप, फेसबुक के माध्यम से अपने से कांटेक्ट में जितने विद्यार्थी हैं उनके पास आप अवश्य सेंड करें, शेयर करें। लेखक परिचय में पढ़ेंगे। firakgorakhpuri का मूल नाम रघुपति सहाय फिराक था। इनका जन्म सन अठारह सौ छियानवे में गोरखपुर में हुआ था और गोरखपुर से ही गोरखपुरी कहलाए। इनकी शिक्षा रामकृष्ण परमहंस की कहानी से प्रारंभ हुई। बाद में अरबी, फारसी, अंग्रेजी में शिक्षा प्राप्त की। सन 1917 में डिप्टी कलेक्टर के पद पर चयनित हुए, परंतु एक वर्ष बाद स्वराज्य आंदोलन के लिए वे नौकरी त्याग दी। स्वाधीनता आंदोलन में भाग लेने से डेढ़ वर्ष जेल में भी रहे। फिर इलाहाबाद विश्वविद्यालय के अंग्रेजी विभाग में अध्यापक रहे। उन्नीस सौ तिरासी में इनका निधन हुआ। साहित्य रचना की दृष्टि से शायरी, गजल एवं रुबाइयों की ओर आकृष्ट हुए, आकर्षित हुए। वस्तुतः उर्दू शायरों शायरी की संबंध रोमानियत रहस्य शास्त्रीयता से बंधा रहा है, जिसमें लोक जीवन और प्रकृति का चित्रण नाम मात्र का मिलता है। firakgorakhpuri ने सामाजिक दुख दर्द को व्यक्तिगत अनुभूतियों के रूप में शायरी में डाला है। इन्होंने भारतीय संस्कृति और लोक भाषा के प्रतीकों को अपना करके इंसान की व्यवस्थाओं एवं भविष्य की आशंकाओं को सच्चाई के साथ अभिव्यक्ति दी है। मुहावरेदार भाषा लाक्षणिक प्रयोग करते हुए इन्होंने मीर और गालिब की तरह अपने भाव व्यक्त किए हैं। firakgorakhpuri की महत्वपूर्ण रचनाएं हैं गुले नगमा, बज़्मे जिंदगी, रंगे शायरी, उर्दू गजल गोई, गुले नगमा पर इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला। इनको ज्ञानपीठ पुरस्कार भी मिला। सोवियत लैंड नेहरू अवार्ड्स भी इनको दिया गया। इनके रुबाइयों का हिंदी साहित्य में विशेष महत्व है। कविता परिचय। पाठ्यपुस्तक में firakgorakhpuri की रुबाइयां हैं और गजल भी हैं। इनकी रुबाइयां वात्सल्य रस से संपृक्त हैं। इनमें नन्हे बालक की अटखेलियों, खेल, माँ बेटी की मनमोहक चेष्टाओं, इच्छाओं, रक्षाबंधन का एक दृश्य अंकित है। माँ अपने शिशु से भरपूर प्यार करती है तथा उसे लाड दुलार करती है। इसे शिशु अतीव आनंदित रहता है, खुश रहता है। दीपावली पर घरों की सजावट होती है तो माँ शिशु की शीशे में, शिशु को शीशे में चांद का प्रतिबिंब दिखाती है। रक्षाबंधन पर नन्ही बालिका अपने भाई की कलाई पर चमकती राखी बांधती है।
firak gorakhpuri की संकलित गजलों में व्यक्तिगत प्रेम का चित्रण हुआ है। इसमें फूल, रात्रि, एकांत, प्रकृति आदि के सहारे प्रेमी व्यक्ति की दीवानगी एवं वियोग व्यथा का सुंदर चित्रण हुआ है। इन गजलों में प्रेम वेदना का मार्मिक स्वर व्यक्त हुआ है। तो इनकी गजल और रुबाइयां हमारी पाठ्य पुस्तक में सम्मिलित की गई है आरोह भाग टू में, जिनका परिचय हमने पढ़ा है। अब हम उनकी रुबाइयों को पढ़ते हैं। आंगन में लिए चांद के टुकड़े को खड़ी, आंगन में लिए चांद के टुकड़े को खड़ी, हाथों पे झुलाती है उसे गोद भरी। रह रह के हवा में जो लोका देती है, गूंज उठती है खिलखिलाते बच्चे की हंसी, गूंज उठती है खिलखिलाते बच्चे की हंसी। कठिन शब्दार्थ हैं चांद का टुकड़ा, बहुत प्यारा बेटा, लोका देना यानी उछाल उछाल करके प्यार करना। प्रस्तुत काव्यांश कवि शायर firak gorakhpuri की रचना गुले नगमा से उद्धृत rubaiya से लिया गया है। रुबाई उर्दू और फारसी का एक छंद है, यानी लेखन शैली है। इसमें शायर ने वात्सल्य रस का चित्रण किया है, जिसमें मां अपने नन्हे शिशु को प्यार से अपनी बाहों में सुला रही है। तो पहली इस रुबाई की व्याख्या है, firak gorakhpuri कहते हैं कि एक मां अपने प्यारे शिशु को गोद में लिए आंगन में खड़ी है। कभी उसे हाथों से झुलाने लगती है, कभी उसे हवा में उछाल उछाल कर गोद में भर लेती है। प्यार करने की इस क्रिया से बच्चा खुश होकर खिलखिला करके हंस उठता है और आंगन में उसकी हंसी की किलकारी गूंज उठती है तथा माँ बेटा दोनों ही अति प्रसन्न होते हैं। विशेष है कवि ने वात्सल्य रस के द्वारा माँ बेटे की प्रसन्नता का वर्णन किया है। वात्सल्य रस है, दृश्य बिंब है, रुबाई छंद है, उर्दू हिंदी मिश्रित शब्दावली है। लोका देना देशज भाषा का प्रयोग है। लोका देने का अर्थ होता है उछाल उछाल करके प्यार करना। इस रुबाई में कवि कहते हैं कि एक माँ अपने छोटे से शिशु को गोद में लेकर के आंगन में खड़ी है, कभी उसको अपने हाथों से झुलाती है, कभी हवा में उसको उछालती है। इस प्रकार से वो प्यार करती है। तो इस प्यार की क्रिया को देख करके बच्चा खुश होकर के हंसता है, किलकारी मारता है, यानी माँ और बेटा दोनों प्रसन्न है, खुश हैं। दूसरी रुबाई है, नहला के छलके छलके निर्मल जल से, नहला के छलके छलके निर्मल जल से, उलझे हुए गेसों में कंघी करके, किस प्यार से देखता है बच्चा मुंह को, जब घुटनियों में लेके है पिनाती कपड़े, जब घुटनियों में लेके है पिनाती कपड़े।
गेसों का अर्थ होता है बालों, निर्मल जल, नहीं ज्यादा ठंडा नहीं ज्यादा गर्म, पिन्हाती यानी पहनाती है। तो ये काव्यांश शायर firak gorakhpuri की रचना गुले नगमा से उद्धृत है, रुबाइयों से लिया गया है। रुबाई एक उर्दू फारसी भाषा का एक छंद है, लेखन की शैली है। कवि या शायर ने माँ का पुत्र के रूप में, माँ का पुत्र के प्रति जो प्रेम होता है उसको इसमें प्रदर्शित किया है। व्याख्या की कवि अपने शिशु, माँ, कवि कहता है कि माँ अपने शिशु को निर्मल पवित्र जल से नहलाती है। वह अपने हाथों से शिशु पर जल छलका छलका करके नहलाती है, फिर उसके उलझे हुए बालों पर कंघी करती है। जब वह शिशु को अपने दोनों घुटनों के बीच में रखकर अथवा थाम कर उसे कपड़े पहनाती है तो शिशु बड़े प्यार से माँ के मुख की ओर देखता है। उस समय कितना ममता छलक पड़ता है। उसमें शिशु का सरल मुख व माँ का निश्चल प्रेम साफ नजर आता है। विशेष कवि ने माँ की ममता का सुंदर रूप चित्रित किया है। वात्सल्य रस की सहज व्यक्ति है। उर्दू हिंदी मिश्रित भाषा का प्रयोग तथा पिनाती कपड़े में लोक भाषा का प्रयोग है। दूसरे पद में कवि ने बताया है कि माँ निर्मल स्वच्छ जल से अपने बच्चों, बच्चे को नहलाती है। नहलाने के बाद में उसके बालों में कंघी करती है, फिर घुटनों के बीच में लेकर के जब उसको कपड़े पहनाती है तो बच्चा अपनी माँ की, शिशु अपनी माँ की मुख की ओर देखता है तो उस समय बहुत ज्यादा ममता झलकता है। माँ और उस शिशु के दोनों के बीच में जो प्रेम होता है वो साफ नजर आता है। दिवाली की शाम घर पुते और सजे, दिवाली की शाम घर पुते और सजे, चीनी के खिलौने जगमगाते लावे, वो रूपवती मुखड़े पे एक नर्म दमक, बच्चे के घरौंदे में जलाती है दिए, बच्चे के घरौंदे में जलाती है दिए। दमक यानी होता है चमक या प्रसन्नता, पुते यानी साफ सुथरे, लावे यानी दीपक, घरौंदे बच्चों द्वारा मिट्टी रेत का बनाया घर। प्रसंग है प्रस्तुत काव्यांश कवि शायर firak gorakhpuri की रचना गुले नगमा से उद्धृत रुबाइयों से लिया गया है। रुबाई उर्दू फारसी का एक छंद है, लेखन शैली है और इसी रुबाई में दीपावली की शाम का वर्णन किया गया है। कवि या शायर कहता है कि दीपावली की शाम है, घरों की पुताई रंग रोगन करने से वे एकदम साफ सुथरे और सजे धजे हैं, उन्हें खूब सजाया गया है। माता पिता अपने बच्चों को प्रसन्न करने के लिए चीनी के बने खिलौने लाते हैं, चमकते हुए दिए अपनी रोशनी बिखेरते हैं। उसमें माँ के आनंदित सुंदर मुख पर सौंदर्य की एक मधुर कोमल चमक या प्रसन्नता झलकती रहती है। वह बच्चे के खेलने के लिए बने हुए घर में दीपक जलाती है, जिससे बच्चा प्रसन्न हो जाता है। अपनी खिलखिलाती हंसी से पूरा वातावरण गुंजायमान कर देता है। कवि ने दिवाली की शाम को माँ बेटे की अप्रतिम खुशी का वर्णन किया है। हिंदी उर्दू मिश्रित भाषा है, रुबाई छंद है, रूपति मुखड़ा द्रम दमक अद्भुत प्रयोग इसमें किए गए हैं। तो इसमें रुबाई में कवि कहता है कि दीपावली की शाम है, घरों को रंग रोगन करके सजाया गया है, दजाया गया है, खूब सजाया गया है। माता पिता प्रसन्न होकर के बच्चों के लिए चीनी मिट्टी के खिलौने लाते हैं, चमकते हुए दिए लाते जो रोशनी फैलाते हैं। माँ उस बहुत ही प्रसन्न है उस समय और माँ अपने बच्चे के जो मिट्टी के बने हुए घर हैं उनमें दीपक जलाती है, तो उस समय बच्चा खिलखिला करके हंसता है और पूरा वातावरण गुंजायमान कर देता है। चौथी रुबाई है, आंगन में ठुकन, आंगन में ठुनक रहा है जिदियाया है, आंगन में ठुनक रहा है जिदियाया है, बालक तो है ही चांद पर ललचाया है, दर्पणों से देखे कह रही है माँ, देख आईने में चांद उतराया है, देख आईने में चांद उतर आया है। ठुनक रहा यानी नकली रोना, मचलना, झूठ मूठ रोना, जिद आया जिद पर आया है, है ही है ही। कवि शायर firakgorakhpuri की रचना गुले नगमा से उद्धृत रुबाई ली से लिया गया एक रुबाई है। रुबाई उर्दू और फारसी भाषा की एक छंद है, लेखन शैली है। शायर ने बच्चे की जिद माँ द्वारा उसकी इच्छा पूर्ण करते हुए यहाँ पर बताया है। कवि कहते हैं कि बालक अपने आंगन में झूठ मूठ रो रहा है, मचल रहा है, जिद कर रखा है, बालक तो है ही, उसका मन चांद लेने पर आ गया है। वह माँ से चांद लेने की जिद कर रहा है। माँ उसके हाथ में दर्पण देकर के बहलाती है, कहती है कि देख चांद इस दर्पण में आ गया है, अर्थात चांद का सुंदर प्रतिबिंब दर्पण में उतर आया है, अब ये चांद तेरा हो गया है, अर्थात मैंने तेरी चांद पाने की इच्छा पूरी कर दी है। तो कवि ने परंपरागत बच्चे की जिद तथा माँ का माँ द्वारा समाधान का स्वाभाविक वर्णन किया है। हिंदी उर्दू मिश्रित भाषा का प्रयोग है, चित्रात्मक शैली है, वात्सल्य रस का इसमें प्रयोग किया गया है। तो इस रुबाई में कवि कहता है कि बालक झूठ मूठ घर के आंगन में रो रहा है, जिद कर रहा है कि मुझे बाल, मुझे चांद चाहिए। तो माँ किस प्रकार से अपने बच्चे को बहलाती है, उसके हाथ में दर्पण देती है और चांद का प्रतिबिंब दर्पण में उस दिखाती है और कहती है कि देख दर्पण में चांद उतराया है, अब ये चांद तेरा हो गया है। इस प्रकार से माँ अपने बच्चे की समस्या का समाधान करती है, उसकी जिद को पूरा करती है।
पांचवी रुबाई है, रक्षाबंधन की सुबह रस की पुतली, रक्षाबंधन की सुबह रस की पुतली, छाई है घटा गगन की हल्की हल्की, बिजली की तरह चमक रहे हैं लच्छे, भाई के है बांधती चमकती राखी, भाई के है बांधती चमकती राखी। रस यानी आनंद, पुतली का अर्थ होता है गुड़िया, नन्ही बालिका, छोटी बालिका, घटा यानी बादलों का समूह है, लच्छे तारों से बनी राखी। कवि या शायर firakgorakhpuri की रचना गुले नगमा से उद्धृत रुबाइयों से लिया गया है। इसमें कवि ने भाई बहन के प्रेम को प्रदर्शित कर मीठा बंधन यानी रक्षा बंधन का इसमें वर्णन किया गया है। firakgorakhpuri कहते हैं कि आज रक्षाबंधन का पवित्र दिन है, जिसकी सुबह आनंद और मिठास से भरी हुई है, क्योंकि ये दिन भाई बहनों के मीठे बंधन का दिन होता है। आकाश में काले काले बादलों की घटा छाई हुई है, इन बादलों में बिजली रह रहकर चमक रही है। इसी बिजली की तरह राखी के रेशमी धागे भी चमक रहे हैं। बहन प्रसन्नता उमंग से अपने भाई की कलाई में उस चमकती राखी को बांधती है। कवि ने रक्षाबंधन का स्वाभाविक चित्रण किया है। उर्दू मिश्रित, उर्दू हिंदी मिश्रित भाषा का प्रयोग है, रुबाई छंद का प्रयोग है, पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार इसमें प्रयोग में लिया गया है। तो पांचवी रुबाई में कवि कहता है कि रक्षाबंधन की सुबह है, एक छोटी सी गुड़िया अपने हाथ में बिजली की तरह चमकते लच्छे वाली एक राखी ले रखी है और आकाश भी एकदम साफ और सुथरा है, काले कादल, काले काले बादल छाए हुए हैं, बिजली चमक रही है और बहन प्रसन्नता उमंग से भरी हुई है और अपने भाई की कलाई पर राखी बांधती है। firakgorakhpuri के द्वारा लिखी गई जो gajal है वो हमारी पाठ्य पुस्तक में सम्मिलित की गई है। कुछ gajal है उनका अध्ययन हम करेंगे। नवरस गुंचे पंखुड़ियों की नाजुक गिरहें खोले हैं, नवरस गुंचे पंखुड़ियों की नाजुक गिरहें खोले हैं, या उड़ जाने को रंगो बू गुलशन में पर तोले हैं, गुलशन में पर तोले हैं। तारे आंखें जबकावे हैं जर्रा जर्रा सोए हैं, तारे आंखें जबकावे हैं जर्रा जर्रा सोए हैं, तुम भी सुनो हो यारो सब में सन्नाटे कुछ बोले हैं, सब में सन्नाटे कुछ बोले हैं। कठिन शब्दार्थ है नवरस नया रस, गुंचे कली, गिरहें गांठें, गुलशन यानी बगीचा, जर्रा जर्रा यानी कण कण, सब यानी रात में। firakgorakhpuri के द्वारा रचित गजलें हैं। इसमें कवि ने प्रकृति के मनोरम यानी सुंदर रूप का चित्रण किया है। फूल और रात्रि के बहाने प्रकृति की छटा, छटा यानी होता है शोभा, अति सुंदर व्यक्त की गई है। तो फूल और रात्रि के बहाने प्रकृति की जो शोभा होती है उसका वर्णन इन्होंने इन दोनों गजलों में किया है।
व्याख्या है, कवि firakgorakhpuri प्रकृति का मनोहारी चित्रण करते हुए कहते हैं कि नए रस या पराग से भरी हुई कलियां अपनी कोमल पंखुड़ियों की गांठों को खोल रही हैं और धीरे धीरे खिल रही हैं, अर्थात वे फूल बनने की ओर अग्रसर हैं। उनसे जो सुगंध फैल रही है वह ऐसी लगती है कि मानो रंग और सुगंध आकाश में उड़ जाने के लिए पंख फड़फड़ा रहे हैं। आशय कि सारे परिवेश में, वातावरण में कलियां एवं फूलों की सुषमा यानी सुंदरता, सुगंध फैल रही है। तो पहली जो gajal है उसमें कवि ने लिखा है कि नए रस से या पराग से भरी हुई जो कलियां होती हैं वो अपनी कोमल पंखुड़ियों की जो गांठ होती है उनको खोल रही है, और जैसे ही पंखुड़ियों की गांठ खुलेगी वैसे ही खिलती रहेंगी, अर्थात उससे फूल खिलने लग जाएगा और उसमें जो पराग में खुशबू होती है वो चारों ओर फैलने लग जाएगा और पराग में खुशबू आती है, सुगंध आती है। तो कवि कहता है कि जब पंखुड़ियां धीरे धीरे अपनी गांठ को खोलती हैं तो ऐसा प्रतीत होता है कि अपनी सुगंध को बिखेरने के लिए आकाश में उड़ना चाहती हैं, अर्थात पंखुड़ी को पंख मान रहा है कि अपने पंखों को फैला करके आकाश में उड़ना चाहती है। दूसरी gajal में कवि कहता है कि ढलती हुई रात में तारे मानो आंखें झपका झपका करके सोना चाहते हैं, जर्रा जर्रा से सोए हुए प्रतीत होते हैं, उसमें धरती आकाश का कण कण सोया होता है। कवि कहता है कि हे मित्रों तुम भी सुनो, रात में पसरा हुआ सन्नाटा कुछ बोलता प्रतीत हो रहा है। आशय है कि रात का सन्नाटा प्रिय की याद दिलाने का प्रयास कर रहा है, अर्थात रात्रि की निःशब्दता किसी की याद दिला रही हो। कवि ने प्रकृति के सौंदर्य का सुंदर वर्णन किया है। उर्दू फारसी हिंदी का मिश्रित प्रयोग है। प्रसाद गुण, बिंब योजना और संधि तथा उत्प्रेक्षा अलंकार का प्रयोग हुआ है। दूसरी gajal में कवि कहता है कि जब रात ढल ढलती है उस समय आकाश में तारे अपनी आंखों को झपका झपका करके सोना चाहते हैं, उसमें प्रकृति का कण कण जर्रा जर्रा यानी कण कण होता है वो सोया हुआ होता है। तो कवि कहता है कि उस समय यदि आप उठो, आपकी नींद टूट जाए तो आप सुने, आपने सुना होगा या सुनना कि रात में जो फैला हुआ सन्नाटा होता है, जो चुप्पी होती है, वो कुछ हमें बोलने का एहसास कराती है, अर्थात वो सन्नाटा भी कुछ हमें कहता है। कवि कहता है, क्या कहता है वो सन्नाटा कि उस समय यदि सुबह जब रात ढलती है तो उस समय यदि हमें हमारी नींद टूट जाती है तो वो सन्नाटा हमें अपनी प्रिय की याद दिलाता है। आगे gajal है, हम हो या किस्मत हो हमारी दोनों को, हमारी दोनों को एक ही काम मिला। हम हो या किस्मत हो हमारी दोनों को एक ही काम मिला। किस्मत हमको रो लेवे है, हम किस्मत को रोले हैं, हम किस्मत को रोले हैं। तो देखो काश का अर्थ होता है संभव हो पर्दा रहस्य छिपी हुई भावनाएं। तो ये firak gorakhpuri की gajal है। इसमें कवि ने किस्मत का रोना और असफलता के बारे में बताया है। दूसरी gajal में दूसरी तरफ लोगों पर व्यंग्य कर रहे हैं, दूसरों की बुराई कर स्वयं का चरित्र प्रस्तुत करते हैं लोग। तो पहली gajal है, इसमें बताया कवि ने कि मैं और मेरी किस्मत दोनों एक समान हैं, दोनों निराश असफलता के कारण रोते रहते हैं, दोनों को एक ही काम मिला है। मेरी किस्मत मेरी हालात देख करके रोती है तो मैं अपनी बुरी किस्मत को देख करके रोता हूँ। आशा यह है कि हम दोनों अपनी बुरी हालत और परिस्थितियों का दोष एक दूसरे पर डाल करके कोसते रहते हैं। तो पहली gajal में कवि ने बताया कि मेरी जो किस्मत है, मुझे और मेरी किस्मत को दोनों को एक ही काम मिला है कि हम दोनों एक दूसरे को कोस करके दुखी रहते हैं, परेशान रहते हैं, क्योंकि मेरे जीवन में निराशा है, असफलता है। तो हम, मैं तो बुरी हालत को देख करके दुखी होता हूं और बुरी हालत मुझे देख करके दुखी होती है। दूसरी gajal है, जो मुझको बदनाम करे है काश वे इतना सोच सके, जो मुझको बदनाम करे है काश वे इतना सोच सके, मेरा पर्दा खोले हैं या अपना पर्दा खोले है। इस gajal में कवि ने कहा है कि जो लोग मेरे को बदनाम करना चाहते हैं वे इतना अवश्य सोचें कि मेरे बहाने जो मेरी बुराई आप कर रहे हैं वे मेरी बुराई कर रहे हैं या आपके मन में जो बुरे विचार है उनको आप प्रकट कर रहे हैं। तो कवि कहता है कि जो लोग मुझे बदनाम करते हैं, मेरी निंदा करते हैं, काश वे समझ पाते कि मेरी नहीं अपनी कमियों के पर्दे खोल रहे हैं, अपनी निंदा कर रहे हैं, बुराई कर रहे हैं। अर्थात दूसरों की बुराई करना स्वयं के चरित्र को प्रस्तुत करना है। व्यक्ति जब दूसरे की बुराई करता है तो स्वयं के चरित्र यानी व्यवहार को प्रस्तुत करता है। तो एक व्यक्ति को दूसरे व्यक्ति की बुराई नहीं करनी चाहिए। कवि ने किस्मत हालत का वर्णन किया है, साथ ही उन लोगों की पहचान बताई है जो बुराई करके अपना चरित्र प्रस्तुत करते हैं। हिंदी, उर्दू, फारसी मिश्रित भाषा है, gajal छंद है, हम कहना उर्दू की पहचान है। नेक्स्ट gajal है, ये कीमत भी अदा करे हैं हम बदरुस्ती ये होशो हवास, ये कीमत भी अदा करे हैं हम बदरुस्ती ये होशो हवास, तेरा सौदा करने वाले दीवाना भी होले हैं, दीवाना भी होले हैं। अदा का अर्थ होता है चुकाना, बदरुस्ती ये होशो हवास विवेक के साथ, पासे अदब लिहाज आदर का भाव। तो firakgorakhpuri के द्वारा रचित एक gajal है जो प्रेम के स्वरूप पर प्रकाश डाल रही हैं।
पहली gajal की व्याख्या है, कवि कहता है कि हे प्रिय, अपनी प्रिया को संबोधित करते हुए कहते हैं कि हे प्रिय, मैं पूरे होश हवास विवेक के साथ तुम्हारे प्रेम व्यवहार का पूरा मूल्य चुका रहा हूं। जो भी प्रेम का सौदा करता है वह दीवाना हो ही जाता है। आज से यह है कि जो प्रेम में रोता है समाज उसे पागल ही समझता है। कवि प्रेम में स्वयं को पागल प्रस्तुत करने को तैयार है। तो कवि अपनी प्रिया को संबोधित करते हुए कहते हैं कि मैं पूरे होश हवास के साथ, विवेक के साथ तुम्हारा जो प्रेम व्यवहार है उसका जो मूल्य बनता है उसको मैं चुकाने की पूरी कोशिश कर रहा हूं। और जो भी कवि कहता है कि जो भी प्रेम का सौदा करता है वो दीवाना हो जाता है। जो प्रेम में रोता है समाज के लोग उसको पागल समझते हैं और कवि अपने आप को प्रेमी पागल प्रस्तुत कर रहे हैं। दूसरी gajal है, तेरे गम का पासे अदब है कुछ दुनिया का ख्याल भी है। तेरे गम का पासे अदब है कुछ दुनिया का ख्याल भी है। सबसे छिपा के दर्द के मारे चुपके चुपके रोले है, चुपके चुपके रोले है। तो पासे अदब का अर्थ होता है लिहाज, आदर का भाव। तो कवि कहता है कि हे प्रिया, मैं तुम्हारे प्रेम का आदर करता हूं, सम्मान करता हूं, लेकिन दूसरी ओर मैं दुनिया का ख्याल भी रखता हूं। जब मुझे आपकी याद आती है तो मैं छिप करके रो लेता हूं, अर्थात आपको बहुत याद करता हूं। तो दूसरी gajal का भावार्थ है, कवि कहता है कि मेरे मन में तुम्हारे दुख दर्द के प्रति सम्मान है, मुझे तुम्हारा लिहाज है, आदर है, तुम्हारे आदर की चिंता के साथ ही दुनियादारी की भी मुझे चिंता है। यदि मैं हर जगह अपने प्यार की बातें करूंगा तो दुनिया हमारे प्रेम का मजाक बनाएगी, इसलिए मैं अपने दुख दर्द को सबसे छिपा कर चुपचाप अकेले में रो लेता हूं। अर्थात यह कि सच्चे प्रेमी अपना प्रेम व दुख किसी के सामने प्रकट नहीं करते हैं। कवि ने प्रेम का भावात्मक रूप प्रकट किया है, साथ ही प्रेमी विरह दशा को भी प्रस्तुत किया है। उर्दू हिंदी भाषा का प्रभावी प्रयोग है, gajal छंद है। कीमत अदा करना एक मुहावरा कवि के द्वारा यहाँ पर प्रयोग में लिया गया है। नेक्स्ट gajal है, फितरत का कायम है तवाजुन आलमे हुस्नो इश्क में भी। फितरत का कायम है तवाजुन आलमे हुस्नो इश्क में भी, उसको उतना ही पाते हैं खुद को जितना खोले हैं, खुद को जितना खोले हैं। तो इस पहली gajal में कवि ने लिखा है कि संसार में प्यार का भी एक संतुलन है। जो अपने आप को जितना प्रेम में खोता है, खपाता है, डुबोता है, वो उतना ही प्यार प्राप्त करता है।
कठिन शब्दार्थ है फितरत यानी आदत, कायम यानी स्थापित, तवाजुन यानी संतुलन, आजमे हुस्न इश्क, प्रेम और सौंदर्य के संसार में, आबोताब असहार चमक दमक के साथ, आंखें रखो देखने में समर्थ, बैत यानी शेर, मोती रोले आंसू बहाले। ये गजल firak gorakhpuri की द्वारा ली, ली गई है। इसमें विरही मन की दशा और प्रेम के स्वरूप पर प्रकाश डाला गया है। तो पहली गजल हमने पढ़ ली थी। कवि कहता है कि प्रेम और सौंदर्य के संसार में भी मनुष्य की आदत, स्वभाव का विशेष महत्व है। प्रेम व्यवहार में भी लेन देन का संतुलन बना, बराबर बना रहता है। जो मनुष्य प्रेम में स्वयं को जितना अधिक खोता है अर्थात समर्पित कर देता है, वह उतना ही अधिक प्रेम प्राप्त करता है। आशय यह है कि प्रेम पाने के लिए स्वयं को खोना भी पड़ता है। दूसरी गजल है, आबो ताब असार ने पूछो तुम भी आंखें रखो हो, आबो ताब असार ने पूछो तुम भी आंखें रखो हो, ये जगमग बैतों की दमक है, या हम मोती रोले हैं, या फिर मोती रोले हैं। तो कवि कहता है कि तुम्हारे, तुम्हें मेरी शायरी की चमक दमक पर जाने की जरूरत नहीं है, तुम्हें अपनी आंखें खोलनी चाहिए, अर्थात ध्यान से मेरी शायरी को देखो, इनकी चमक में मेरी आंसू की छाया है, अर्थात मेरे दुख दर्द व पीड़ा आंसू के रूप में इन शायरी में अपनी चमक सौंदर्य बिखेर रही है। तो कवि दूसरी शायरी में कहता है कि आप मेरी शायरी की चमक दमक पर बिल्कुल भी मत जाओ, आप अपनी आंखें खोलो और मेरी शायरी को ध्यान से देखो। इन शायरियों में मेरा जो दुख दर्द है, पीड़ा है, जो आंसू हैं, उनकी जो चमक है, उनकी जो सौंदर्यता है, वो इन शायरियों में बिखरी हुई, अर्थात मेरा दुख इन शायरियों में प्रकट हो रहा है। कवि ने प्रेम के स्वभाव एवं विरह की दशा का वर्णन किया है। उर्दू की कठिन शब्दावली का प्रयोग हुआ है। आंखें रखना मुहावरे का प्रयोग और वियोग श्रृंगार रस है। कठिन शब्दार्थ हैं अंजुमने में शराब की महफिल, रिंद यानी शराबी, ग्रंदु आकाश, फरिश्ते देवदूत, बाबे गुनाह यानी पाप का अध्याय, सदके यानी कुर्बान फिदा, एजाजे सुकन बेहतरीन शायरी, उत्कृष्ट काव्य, सौंदर्य, पर्दा यानी चरणों या पदों। तो नेक्स्ट जो गजल है, ऐसे में तो याद आए हैं अंजुमने मैं में रिंदू को, ऐसे में तो याद आए हैं अंजुमने मैं में रिंदू को, रात गए गुरु, रात गए गर्दू पे फरिश्ते बाब गुनाह जग खोले हैं, बाबे गुनाह जग खोले हैं। कवि कहता है कि रात बीतने पर आकाश में जो फरिश्ते होते हैं, देवदूत होते हैं, वे सभी लोगों के, सभी प्राणी जीव जंतुओं के पाप और पुण्य के हिसाब किताब को नोट करते हैं, लिखते हैं। तो कवि कहता है कि हे प्रिया, उसी समय कवि के अपनी प्रिया को संबोधित करता है, कहता है कि हे प्रिया, जिस प्रकार से शराब की महफिल में शराबियों को शराब की याद आती है, उसी प्रकार से मुझे भी आपकी याद आती है। अगली गजल है, सदके फिराक एजाजे सुकन की कैसे उड़ा ली ये आवाज, सदके फिराज एजाजे सुकन की कैसे उड़ा ली ये आवाज, इन गजलों के पर्दों में तो मीर की गजलें बोले हैं, मीर की गजलें बोले हैं। इस अंतिम गजल में कवि ने लिखा है कि मेरी बेहतरीन शायरी या गजलों को लोग पढ़ करके कहते हैं कि हे फिराक, आपने इतनी बेहतरीन ये गजलें कहाँ से ग्रहण कर ली हैं, आपकी गजल तो मीर की गजलों के समान है, अर्थात बेहतरीन है, अच्छी है। तो प्रस्तुत काव्यांश firakgorakhpuri की गजलों से ली गई गजल है और इसमें प्रीतम की याद और शायरी की प्रशंसा कवि ने यहाँ पर की है। कवि कहता है कि हे प्रिय, प्रेम की वियोग स्थिति में तुम हमें इस तरह याद आती हो जैसे शराब खाने की महफिल में शराबियों को शराब की याद आती है। फिर वैसे जब आधी रात को देवदूत फरिश्ता आकाश में संसार के पापों का हिसाब किताब कर रहा होता है, प्रेम की स्थिति में प्रीतमा नशीली वस्तु के समान या फिर पवित्र फरिश्ते के समान प्रतीत होती है। कवि कहता है कि लोग मुझसे आकर कहते हैं फिराक, हम तुम्हारी बेहतरीन शायरी की शायरी पर कुर्बान होते हैं, न्योछावर होते हैं, तुमने से उत्कृष्ट शायरी कहाँ से सीख ली? तुम्हारी गजलों में तो मीर की गजलों के शब्द सुनाई पड़ते हैं, अर्थात तुम्हारी शायरी मीर की शायरी के समान बेहतरीन है। कवि ने विरहावस्था का तथा दूसरे शेर में स्वयं की प्रशंसा करते हैं। उर्दू शब्दावली की बहुलता है, उड़ा लेना मुहावरे का प्रयोग है, वियोग श्रृंगार और गजल छंद है। तो ये firakgorakhpuri के द्वारा लिखी गई जो गजल हैं, उनकी रुबाइयाँ हैं, उनका हमने अध्ययन किया है। पाठ्यपुस्तक की जो प्रश्न है उनका भी विद्यार्थियों आप आसानी से अध्ययन यहाँ पर कर सकते हो। पाठ के साथ फर्स्ट, सेकंड और थर्ड क्वेश्चन है। फोर्थ क्वेश्चन है कविता के आसपास का फर्स्ट क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन है आपसदारी का प्रश्न है, मैया मैं तो चंद्र खिलौना लहो सूरदास, सुमित्रानंदन पंत शीस उतारे बुही धरे तब मिले करतार, कबीर की। अन्य महत्वपूर्ण प्रश्न लघुत्तरात्मक प्रश्न फर्स्ट क्वेश्चन है, सेकंड, थर्ड और फोर्थ क्वेश्चन, पांचवा, छठवां, सातवां और आठवां प्रश्न, नौवां, दसवां और ग्यारहवां प्रश्न, निबंधात्मक फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन, रचनाकार से संबंधित फर्स्ट क्वेश्चन। मेरे विद्यार्थियों, firak gorakhpuri से संबंधित जो rubaiya और ghazal सम्मिलित की गई हैं आरोह भाग टू में उनका हमने अध्ययन किया। क्वेश्चन आंसर देखें। धन्यवाद।